अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से देख लें और दोस्तों वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। जो दोस्त लाइक कर देते हैं तो हम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी क्या अपडेट आपको बताते हैं। सबसे पहली खबर, सऊदी मौसम डिपार्टमेंट की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि सऊदी अरब में 19 अक्टूबर से सोमवार तक ज़्यादातर इलाकों में बारिश और आंधी तूफान आने की उम्मीद है। उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब के अंदर रहने वाले सऊदी शहरी और गैर मुल्की ऐसे एरिया से दूर रहें जहां पर पानी का बहाव ज़्यादा हो, ज़्यादा पानी जहां बह रहा हो, इन तमाम एरिया में न जाएं, इन तमाम इलाकों से दूर रहें। उन्होंने तमाम सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों को सावधान रहने के लिए कहा है, अलर्ट जारी किया है। बताया गया है कि सऊदी अरब के मक्का मुकरमा, ताइफ, आसीर, जाजान और भी सऊदी अरब के कई इलाके होंगे जहां पर भारी बारिश और आंधी तूफान आ सकते हैं। तो अगर आप लोग भी सऊदी अरब के अंदर रहते हैं तो थोड़ा सा एहतियात ज़रूर बरतें। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब की पुलिस ने एक ड्रग्स डीलर को गिरफ्तार किया है, जिसकी वीडियो क्लिप आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके कब्जे से नशीली दवाइयाँ, हथियार और चोरी के सामान बरामद किए गए हैं। इस बंदे को गिरफ्तार करने के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन को सौंप दिया गया है, जहां इसके खिलाफ आगे की कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते वक्त गाड़ी चला रहे हैं और आपकी इस लापरवाही से एक्सीडेंट हो जाता है तो इस पर आपको 500 से 900 रियाल का जुर्माना किया जाएगा। बाकी और जो कानूनी कार्रवाई है वो तो की ही जाएगी, साथ में आप पर 500 से लेकर 900 रियाल का जुर्माना भी किया जाएगा। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि तुर्की के राष्ट्रपति ने फ़िलिस्तीनियों पर लगातार इजराइल के द्वारा जो हमला किया जा रहा है इसकी कड़ी निंदा की है और उन्होंने कहा है कि इस बमबारी को रोक दे, नहीं तो अब अच्छा नहीं होगा। यानी एक तरीके से तुर्की के राष्ट्रपति ने धमकी दी है कि इस कार्रवाई को अब रोक दिया जाए। उन्होंने एक फुटेज दिखाया, एक फ़ोटो दिखाया, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने बताया कि गाजा के लोग गाजा में और वेस्ट बैंक में रहते हैं, जो कि एक छोटी चीज, छोटी सी जगह है और वहाँ पर इजराइल के द्वारा लगातार बमबारी करके मासूम लोगों को मारा जा रहा है। तो तुर्की के राष्ट्रपति ने धमकी दे दी है कि अगर अब इजराइल इसको नहीं रोकता है तो इजराइल पर अब कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा अगली अपडेट यह है, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर इमेज या फिर वीडियो क्लिप के माध्यम से देख सकते हैं कि फ़िलिस्तीन में लोग रोटी के लिए खड़े हुए हैं, तभी एक रॉकेट आकर गिरता है जिससे 20 लोग शहीद हो जाते हैं। यानी कि एक रोटी के लिए बंदे खड़े हुए हैं लाइन में और बम आकर गिरता है और लोगों की जान चली जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके का इन दिनों फ़िलिस्तीन में हालात है। आप इसकी कल्पना कर सकते हैं, यानी कि आप इसको महसूस कर सकते हैं कि क्या स्थिति इन दिनों गाजा में और फ़िलिस्तीन के ऊपर क्या गुजर रही है, आप समझ सकते हैं। दोस्तों, ये थी आज की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आप तक पहुंचा दी गई। उम्मीद करता हूं ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक अपना ख्याल रखें। खुदा।